है नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग और दोस्तों मेरा वीडियोस में ज्यादातर कॉमेंट एक आता है दोस्तों ठीके ज्यादातर कॉमेंट आता है बहुत सारी वीडियोस में अलग-अलग वीडियोस में कॉमेंट आता है दोस्तों जो स्केच्चोयर प्रो में हम लोग जो project बनाते हैं जो application बनाते हैं न क्या हम इसे play store पर publish कर सकते हैं मतलब google play console account में हम इसे upload कर सकते हैं कर सकते हैं या नहीं ठीक है इसके बारे में comment आता है और अगर हम play store पर publish कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं तो इस पर बहुत सारा comment आता है दोस्तों तो मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों अभी जो है न ये 2023 तो खतम हो गया है 24 आ रहा है 25 आगे दोस्तों धीरे धीरे google play store google play console account जो है न दोस्तों बहुत ही ज्यादा तगड़ा बनता जा रहा है बहुत ही strict बनता जा र कर टाइम में दोस्तों play console पर एप पब्लिस करना इतना असान नहीं है दोस्तों बहुत ही बहुत ही जदा मुश्किल है ठीक है असान है अगर आपको पता है सब चीजे rules policy ठीक है क्या क्या है यह सब आपको पता है तो आपके लिए असान है लेकिन जो नया है जिने ज्यादा कुछ पता नहीं है उनके लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल है ठीक है क्योंकि google play console account में जो अभी जो नया rules policy निकल दिया गया है न वह बहुत ही बहुत ही ज्यादा टक है दोस्तों ठीक है अगर आप उसको follow करके जो google play console account का जो rules policy है न दोस्तों अगर आप उसको follow करके आप easily publish कर पाएंगे मैं करता हूं मेरा google play console account में आपना एप को publish करता हूं easily क्योंकि पता है तो जिने पता है उनके लिए आसान है जिने पता नहीं है उनके लिए मुश्किल है और दोस्तों अभी का समय पर और आने वाला टाइम में google play console account और भी ज्यादा मुश्किल हो जाए है ठीक है आपको बहुत कुछ रूल्स जो पॉलेसी को फॉलो करना पड़ेगा उसके बात जाके आप प्ले स्टोर पर एप को publish कर सकते हैं ठीक है मतलब कोई अभी जो नॉर्मल जो जो बीगिनर जो नया नया जो डेबलपर सीक रहे हैं ना उनके लिए तो बहुत ही ज़द बहुत जल्द आ जाए क्योंकि अभी लग रहा है उसका अपडेट आने वाला है लेकिन फिलहल स्केच वैर प्रो का अभी कोई भी अपडेट नहीं आया है वही ओल्ड भी 6.0.4 ना कुछ ठीक है आर सी 5 करके कुछ यह जो है वर्जन में इस्तिमल कर रहा है उसका वही ही ल प्रोजेक्ट फाइल बनाता है तो आप उसे प्ले कंसल पर अपलोड नहीं कर सकते लेकिन हां दोस्तों एक मैं जैसे कि कि आप में हुआ प्रोजेक्ट को प्ले कंसल पर अपलोड कर सकते हैं और आस्ता क्या है दोस्तों इसके चोएर प्रो में जो हम लोग एपलिकेशन बनाते हैं जो प्रोजेक्ट बनाते हैं उसका सोर्स कोड को आपको एक्सपोर्ड कर लेना है आप कर सकते हैं एंडुरुड स्टुडियो का source code में export कर लेना है उसके पाद दोस्तों अगर आपके पास desktop या computer लैप्टोप बगरा है उसमें android studio इंस्टॉल कर लीजिए ठीक है यूटुब में बहुत सारे tutorial से वीडियो से आप देख करके सीख सकते हैं इंस्टॉल करने के बाद दोस्ता आप android studio में उस जो भी आपका file निकल के आएगा sketch or pro में से उस प्रोजेक्ट फाइल को आप उसमें export कीजिएगा ठीक है और हाँ दोस्तों android studio आपको चलाना आना चाहिए उसके बारे में सारे चीजे पता होना चाहिए ठीक है coding coding के जाबा coding के बारे में आपको knowledge होना प्रोजेक्ट फाइल है उसको आप असानी से android studio में आप उसमें convert कर सकते हैं ज्यादा कुछ नहीं बस coding का फरग है ठीक है क्योंकि android studio का जो प्रोजेक्ट हो थोड़ सा अलग टाइप का होता है उसमें कोडिंग बगरा होता है आप डाइरेक्ट ही प्रोजेक्ट फाइल बना सकते हैं मैं ऐसा ही करता हूं और अपना आपको पब्लिस करता हूं दोस्तों इजी हो जाता है क्योंकि तब जब यह आप android studio में प्रोजेक्ट फाइल को बनाता है ना तब वह प्रोजेक्ट फाइल नहीं रहता है detection में अपने बनाया sketch power pro में उसका source Andrew को और स्थ्वाल कर दिया है उसके ब発 दोचिंबाद में एक्सपोड करके अपलोड कर दोड़ेक्ट वही सब्सूसें करता हूं ऐसा करता हूं एजी होता है और Sketchware Pro में अभी अपडेट नहीं आया है और अगर फ्यूचर में अपडेट आता है ठीक है तो अच्छा रहेगा आप डाइरेक्ट ही Sketchware Pro में application को बना के play console पर upload कर सकते हैं लेकिन दोस्तों कट हो गया था ठीक है तो मैं कहां बोल रहा था हाँ दोस्तों Sketchware Pro में application बनाना बिलकुल असान है बच्चों का खेल है देखिए UI design बनाना जो XML बगरा जो है न वह बनाना एकदम इजी है उसके बाद custom blocks ओ तो और भी अच्छा है और मतलब custom blocks को समझना बहुत ही असान है दोस्तों custom blocks की मदद से आप easily मतलब कम समय में आप बहुत ज़्यादा coding कर सकते हैं ठीक है आप easily application को बना सकते हैं लेकिन दोस्तों Android Studio में ऐसा नहीं है वहां पर XML या Java code यह सब आपको लिखना पड़ता है और समझना पड़ता है लेकिन custom blocks में आप custom blocks को देख करके समझ जाएंगे इतना सारा code एक ही इतना छोटा सा custom blocks के अंदर समाझ आता है और समझना बिल्कुल easy होता है तो दोस्तों अगर आप सीखना चाहते हैं समझना चाहते हैं तो इस बनने के बाद उसका source code को आप android studio में copy paste कर दीजिए easily आपका application बन जाएगा और हां दोस्तों हर किसी के पास तो हर किसी के पास laptop computer तो नहीं है ना हर किसी को android studio चलाना नहीं आता है दोस्तों खास करके जो नया लोग है जिने पता है उनके लिए बहुत असान है ठीक हो कैसे भी में बहुत ज्यादा समय लगेगा ठीक है पहले पहले जो नया लोग है ना पहले उन्हें डर लगेगा यहां कितना मुश्किल काम है क्या लेकिन सीखने के बाद बिल्कुल easy हो जाता है दोस्तों यह एंडुड एप development Java coding बगरा जो है ना यह सीखने के बाद आपके लिए easy हो किये थे इसी चीज़ का related आपको सही जबाब मिल गया होगा बाकि अगर कुछ रहा गया है तो आप comment जरूर कीजिएगा अगर आपको कोई help चाहिए एडमॉप का related Google Play Store रिलिटेव Google Play Console रिलिटेव चारेये नहीं बनाता हूं नहीं बनाता हूं पता नहीं क्यूंकि इसे पहले में बनाया था तो भी हूच नहीं आता है तो तो टाइम नहीं मिलता है लेकिन सारा एकसक्प्रियेंस है ठीक है यूटूब से लेकर हर चीज का experience है अगर आपको किसी भी चीज में help चाहिए तो मैं कुशिस करूंगो help करने की दोस्तों ठीक है बाकिया आप comment कीजेगा वीडियो को like कीजेगा share कीजेगा और हमारे channel को subscribe कर दीजेगे दोस्तों मिलते हैं next video में अभी के लिए इतना ही बाबाई